दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं पंद्रह सौ स्क्वायर फीट या पचपन बाई तीस फीट में मकान का डिज़ाइन। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, मैंने ये मकान पहले भी डिज़ाइन किया, इसका वीडियो भी पहले क्रिएट किया था, लेकिन जो हमारे कस्टमर थे उन्हें उनका फ्रंट एलिवेशन नहीं पसंद आया था, तो उनके लिए मैंने उसी मॉडल को थोड़ा चेंजमेंट करके बनाया है और उसका फ्रंट एलिवेशन भी पूरा चेंज कर दिया है। तो इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे जो पचपन बाई तीस फीट में डिज़ाइन किया गया है। तो इसी मॉडल को जो फ्रंट एलिवेशन है वो मैंने चेंज किया है, बेहतरीन सा फ्रंट एलिवेशन दिया है। ये चारों तरफ ओपन प्लान है, इसलिए देखिए यहाँ साइड में विंडो भी दिया है मैंने, जिससे प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन हो सके। सिर्फ पीछे विंडो नहीं दिया है, इस साइड भी विंडो है और आगे आपका एक बेहतरीन सा पोर्च प्लस बारंदा देखने को मिलता है, जो आपका जब घर बनेगा तो आपका एक बेहतरीन सा रेलिंग, ग्रिल वगैरह सब कुछ देखने को मिलेगा। जो कि इसका फ्रंट है पचपन फीट और इसकी जो लंबाई है वो लगभग तीस फीट है, लेकिन उसमें सात फीट आगे बारंदा और इंक्लूड है, तो पचपन बाई सैंतीस फीट। यही सेम प्लान मैं पहले भी अपलोड कर चुका हूँ, लेकिन इसका फ्रंट एलिवेशन डिफरेंट था जिससे उनको पसंद ना आया और मैं फिर से डिफाइन कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ इसका रियलिस्टिक व्यू क्या है, इसकी रेलिंग वगैरह कैसे आप डिज़ाइन करेंगे, इसके पिलर्स वगैरह क्या है, आप नज़दीक से देख लें जिससे आसानी से आपको चीज़ें समझ में आ जाएँ, आसानी से पता चल जाए। तो ये पूरा देखिए प्लान है जो आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो सबसे पहले अगर हम इसके ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये देखिए इसका ग्राउंड फ्लोर है। इस ग्राउंड फ्लोर पर ही ये सारी चीज़ें मैंने डिज़ाइन कर रखी हैं। सबसे पहले आगे आपका फ्रंट है, रोड है। इसके बाद मैंने जो मिडिल में चार पिलर दिए हुए हैं, देखिए चार पिलर है क्योंकि ये सारे पिलर जो एक लाइन से हैं ये बारामदे के लिए है। फिर आगे ये दो पिलर और एक्स्ट्रा दिए जो कि पोर्च डिज़ाइन करता है और आपका एक बेहतरीन सा लुक देता है। तो ये सारे पिलर आपके पहले बने हुए हैं। इसके बाद ये पोर्च का डिज़ाइन आगे बना हुआ है और फ्रंट एलिवेशन आपका ये है। तो आगे से रोड है, बीच में स्टेयर्स हैं, दोनों साइड स्लोप दिया है, तो स्टेयर्स के माध्यम से आप ऊपर चढ़ेंगे। तो इस घर में आपको देखिएगा एक इधर विंडो मिलता है, एक ये विंडो मिलता है, फिर मेन डोर मिलता है जिससे एंट्री करेंगे और दोनों साइड विंडो, इसका फिर डोर, फिर एक और बड़ा सा डोर जिसमें आप कार पार्किंग या कुछ भी कर सकते हैं, इसका ये विंडो। तो अगर हम इस मकान को दिखाना चाहें तो आपको ये एक पोर्शन है जो कि पच्चीस बाई तीस फीट का पूरा हॉल क्रिएट किया गया है, इसीलिए इसमें एक बड़ा सा डोर दिया है, इसमें कार पार्किंग या किसी भी टाइप का आप सामान अपना रख सकते हैं। और दोनों तरफ विंडो दिया है और साइड से भी विंडो दिया है जिससे इस हॉल को प्रॉपर वेंटिलेशन मिलता रहे। तो ये तो लेफ्ट हैंड के राइट हैंड की बात होगी। अगर हम लेफ्ट हैंड की बात करें तो पच्चीस फीट ये निकल जाता है, पचपन में तो तीस फीट बचता है, तो तीस बाई तीस में ये मकान और एक क्रिएट है, जिसके लिए मेन डोर देखिए ये है। यहाँ से स्टेयर से जैसे आगे जाते हैं तो मेन डोर से एंट्री करेंगे और आप सबसे पहले एक आंगन टाइप में आ जाते हैं, एक बड़ा सा हॉल टाइप का आंगन मिलता है। इसका दो बेडरूम पीछे आपको देखने को मिलता है। देखिए दोनों बेडरूम के लिए अलग अलग डोर, अलग अलग विंडो दे रखा है मैंने। इसके बाद ये आपका किचन एरिया है जो बना है, जिसमें प्रॉपर फ्रंट से एक आपका विंडो मिलता है, एक साइड से विंडो मिलता है, इससे वेंटिलेशन होता रहे।
ये जो है आपका पूजा घर है, क्योंकि इन्हें लेट एंड बाथ की आवश्यकता नहीं थी इस घर में, इसलिए मैंने यहाँ पर क्रिएट नहीं किया है। तो ये आपका पूजा घर हो गया। ये दोनों आपकी अगर हम बात करें बेडरूम्स हो गए, ये किचन हो गया, ये आंगन हो गया। तो ये देखिएगा, ये अब आपका, मैंने पहले स्टेयर्स यहाँ पर नहीं लगाए थे लेकिन मुझे स्टेयर्स भी यहाँ लगाना था। तो ये अब स्टेयर देखिए, स्टेयर जो है आपको बारंदे से ही है, जो किचन वाला एरिया है उतने एरिया में, और यहाँ से स्टेयर से स्टार्ट होती है चढ़ना, और आप जैसे यहाँ पर चढ़ते जाएंगे ऊपर तो यहाँ से आप चढ़ते चले जाते हैं ऊपर और टर्न होते हैं, फिर आपसे इधर अंदर को आ जाते हैं। ये पॉसिबिलिटी अगर आप देखिए इस स्टेयर्स को मोड़ कर भी चाहते हैं, मतलब ये चढ़ने वाला एरिया है, आप दीवार साइड वॉल साइड कर सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। क्योंकि मैंने उस लिए वहाँ पर इसलिए नहीं किया है क्योंकि वहाँ पर फिर विंडो आपकी एडजस्ट नहीं हो पाएगी और यहाँ पर वेंटिलेशन नहीं हो पाएगा। अगर आप दीवार साइड से करते हैं तो आपका विंडो वहाँ पर एडजस्ट नहीं हो पाएगी, इसलिए मैंने बाहर से किया है। आपका हो सकता है यहाँ पर तीन फीट का नीचे स्पेस बचेगा, लेकिन आपका विंडो प्रॉपर से एडजस्ट हो जाएगा। तो ये पूरा मकान देखिए, ये हॉल हो गया, ये बेडरूम हो गया दो, और किचन, पूजा घर, स्टेयर्स, बारंदा, पोर्च, सारा डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है। तो ये वीडियो का आपका पूरा फिनिश होता है फिफ्टी फाइव और थर्टी में। अब हम बात करते हैं लास्ट फ्लोर की। तो ये देखिए इसका लास्ट फ्लोर है। मैंने स्टेयर्स को यहाँ ढकने के लिए गुमटी नहीं क्रिएट की, वो आप क्रिएट कर लें, उसमें कोई आसानी से आप क्रिएट कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आपकी रेलिंग जो ग्रिल आपकी बना है, ये आपके घर को एक बेहतरीन सा लुक देता है। सबसे पहले दो पट्टी है, एक वाइट कलर की और एक रेड टाइप का कलर है। इसके बाद ऊपर आपको तीन पट्टियाँ ब्लैक, वाइट, ब्लैक, और इसके बाद ये आपका देखिएगा ये ब्लैक कलर की पट्टियां बनी हुई है, ये राउंड कलर के झरोखे बने हुए हैं। ये देखिएगा बीच में जो पोर्च है उसमें मैंने ग्रिल भी इस्तेमाल किया है, स्टील का रेलिंग, और ये पूरा डिज़ाइन आपका बनकर रेडी हो जाता है जो कि पचपन क्रॉस थर्टी में। तो ये पूरा मॉडल था। स्टेयर्स के लिए गुमटी आपको खुद बनानी पड़ेगी, हालांकि मैंने मैंने नहीं क्रिएट की है, वो आप पर डिपेंड करता है। और ये स्टेयर्स की बात करें, देखिए बारंदा सात फीट का था तो मैंने स्टेयर्स पूरी लगभग छः फीट के बना दिए आपका, क्योंकि तीन फीट जाने के लिए तीन फीट आने के लिए पर्याप्त रहता है। तो ये मॉडल कैसा लगा जरूर बताएं, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई भी डाउट है तो आप comment सेक्शन में जाकर हमसे पूछ सकते हैं किसी भी प्रकार का। Thanks for watching.